2i note upon 5, ठीक है, या सही बोलाया मैंने, 2i note upon 5, for half cycle, average value, तो, हार्दिक सिंह हडा, yes, दिवानशी is saying, right, okay, फिर आया था, बहुत important, rms value, root mean square, yes, 2i note upon 5 मैंने बोलाया, वर्षा गोल, वर्षा भी सही बात है, 2i note upon 5, ठीक है, 2i note upon 5, इसकी value होती है, लेगिन, sorry, मैं क्या बोड़ा था, rms value, rms value उसकी होती है, root mean square value अपन बोलते हैं, एक particular time interval में, उसकी, पहले, अपन पहले square कर देते हैं instant variance value का, फिर उस particular time interval के लिए अपन total उसका लेकिए average लेके, फिर last under root लेके, वहमारे पास आया था, v node by root 2, i node by root 2, i node by root 2, v node by root 2, ठीक है, एक दो बच्चे एबर my phone करके, बोलिये, उनका voice, I think मुझे आ रहा है, ढिवान शी का voice आ रहा है ना, भी दिवान शी में बोला सा कुछ, ठीक है, ओके, इन रेजिस्टिव सर्कीट, वोल्टेज और करंट जो होते हैं, वो सेम फेज में होते हैं, सेम फेज में होने का मतलब है कि, एक तो उनकी equation में, जो दोनों का angle है, वो सेम रहेगा, ओमेगा टी, और इसका दूसरा मतलब यह है कि, इस इंस्टेंट पे वोल्टेज मैक्सिम होगी, करंट भी उसी टेम मैक्सिम होगी, यानि दोनों का behavior, एकदम simultaneously change होगा, यह इस पूल्ट सेम फेज, फिर हमने आपको इंड़क्टर सर्कीट भी पढ़ा दिया है, यह तिदेज, यह रह राइट, फिर हमने आपको इंड़क्टर सर्कीट भी पढ़ा दिया था, कि इंड़क्टर सर्कीट में एक back EMF, induced EMF, produce हो जाने के कारण, यहाँ पर voltage और current सेम फेज में नहीं रह पाती है, यदि हमारी voltage V-node sin omega T होती है, तो हमारी current बनती है, minus I-node cos omega T, यहाँ पर उसको हमने reduce कर दिया था, I-node sin omega T minus pi by 2, यानि कि voltage और current के बीच में, एक pi by 2 का phase difference प्रेडिश हो जाता है, और यहाँ पर हमने बताया था, inductive reactance XL equals to omega L, that was the inductive reactance, correct बच्चों? So, that we all discussed, now I think we have to start today, capacitor circuit in AC, खीका सभी बच्चे, ध्यान से बढ़ें अब, capacitor circuit, अब तक मैंने आपको एक recap बता दिया है, क्योंकि हम बहुत दिनों बाद मिलें बच्चों, तो एक recap, थोड़ा मैं मानता था कि आपको बता दू, अब आप जुड़ जाए, आज की topic के साथ, capacitor circuit in AC, मतलब हमने क्या किया, AC के साथ, एक capacitor को connect कर दिया, capacitor आपको chapter number 2 में बताया गया था, electrostatic potential or capacitance, जिसमें आपको बताया गया था, इस capacitor एक electrostatic device होता है, और इसकी plates के बीच में, electrostatic energy store होती है, और electrostatic energy store करने के कारण, यह आपका एक तरह से energy source, storage device के तरह भी काम करता है, अब हम यह पढ़ना चाते हैं, कि AC को, हम एक AC source को capacitor से यह गी connect कर दें, बच्चों, तो उसमें voltage और current पे क्या effect होता है, उनके phase difference पे क्या effect पढ़ता है, यह सारी बाते हमको study करनी है, तो let us say, capacitor having, oh sorry, this is AC, AC sources को हमने connect कर दिया है, let us V naught sine omega T, correct बच्चों, अब क्या होगा, AC में क्या होगा देखते हैं, अब हमने AC लगा दिया, AC मतलब कैसे variation हो रहा है, sinusudial लेकर रहे हैं, यह यानि अपन देख रहे हैं, किसी 0 से लेकर T by 4 में, यहां पर आपकी voltage क्या हो रही है, maximum हो रही है, तो voltage आपकी इसमें क्या हो रही है, maximum हो रही है, मतलब आपका capacitor क्या हो रहा है, charge हो रहा है, और capacitor जैसे fully charge हो जाएगा, तो current क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, केपसिटर आपका यदि DC होता तो बस ये एक बार चार्ज हो जाता और फिर करेंट इसमें क्या हो जाती जीरो हो जाती लेकिन यहां पर ही क्या है I think मैंने तुछा नीचे लिग दिया है I think यह graph visible नहीं होगा आपको इसको मैं थोड़ा उपर लिग देता हूं कोई बात ही graph I think visible नहीं है अब I think graph visible है आपको yes तो मैं यह कह रहा था बच्चों कि 0 से लेके टी भाई 4 तक क्या वोल्टेज आपकी 0 से वी नोट तक चेंज हो रही है तो उस कंडिशन में आपका वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है और क्या हो जाएगा फुली चार्ज हो जाएगा लेकिन अब है कि यह वोल्टेज फी नोट पर तो फिक्स नहीं है अब यह बोल्टेज आपकी वी नोट से वाफीज जी डेव की तरह देंट ments रही यानी की कैपर सेटर क्या हो रहा जाना है और क्या फिली चार्ज हो रहा है तो क्या होगा यहां से करेंट भोई है सर कितनों यानि की अपन प्रज्यामरावाद यौ लेट वाई यौ लेट यू शुड नोट बी लेट टाइम पे आईए तेखिए ओनलाइन सिस्टम में आप लोग गर पे बैठे हैं हो सकता है को नेट्वेक इशु रहा हो इसके साहर लेगिन फिल भी आप लोग कोशिश कीज बनिये सेर्व डिस्टिप्लेन सॉरी सर नेट इसी वाओ के बैठा ठीक है कोई बात में तो मैं किया रहादा बच्चोंगी एसी सर्किट में जब कैपेसिटर होता है तो ऐसा नहीं होता है कि वो एक बार चार्ज होके बस फिक्स हो गया वो उसका फिर चार्जिंग के बार चार्जिंग होता है फिर डिस्चार्जिंग होता है यानि कि AC सर्किट में कैपेसिटर का चार्जिंग डिस्चार्जिंग प्रोसेश चलता रहता है जिसके कारण सर्किट में करेंट भी आपकी जीरो मैक्सिम जीरो मैक्सिम होती रहती है तो अब अपन को यह देखना है कि क processing के current, कौन सी processing, charging, discharging की processing के current, इसके अंदर जो voltage जो current है, उनके बीच के relationship क्या रहेगा, उनका phase relationship क्या रहेगा, तो यहाँ पर भी अपन start करते हैं, expression of current से, यहाँ से start करते हैं, आपर अपन, expression of current, ओक्य बच्चो, तो देखिए, सपोर्ज अपनी माहानी चलते है, let at any instant, let at any instant, तो कि यहाँ पर हमें instant पर रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर charge आपका fix नहीं है, charge आपका vary कर रहा है, क्योंकि देखिए voltage आपकी vary कर रही है, तो capacitor पर charge भी constant नहीं है, वो time के respect में क्या कर रहा है, vary कर रहा है, तो हमने एक instant ले लिया, कि उस instant पर, let at an instant, charge on capacitor plate, plates नहीं लिखेंगे, दोनों plate पर net charge 0 होगा, तो एक plate का charge count होता है magnitude में, क्योंकि यह तो आपको होता है होगा कि जितना magnitude इतना होता है, उतना ही negative magnitude दूस्य वाली plate का होता है, तो capacitor plate is, let us say Q, then, Q can be written as CV, instantaneous value है, तो यह दिये charge की instantaneous value है, तो यहां के आपर voltage की भी क्या रख सकते है, है ना, we can write Q equals to CV naught sine omega T, यह सब को समय में आ गया, तो अपनने किसी instant पे बोल दिया कि charge Q है, और किसी instant पे charge Q है, तो उस instant पे हम लिख सकते Q equals to CV, तो उस instant पे जब charge Q है, तो उस instant पे voltage भी क्या रही होगी, V रही होगी, तो हमने V का value रख दिया, V dot sine omega T, correct है, अब यह दिया, इस instant charge Q है, तो इस instant पे, विख सकते है, विख सकते है, we can write instantaneous current, what will be the instantaneous current, I equals to DQ by DT, तो अब instantaneous current क्या हो जाएगी, I equals to DQ by DT, so now we find the instantaneous instantaneous current देखिएंगे तो देखेंगे जड़ा तो current instantaneous current i equals to क्या बन जाएगी dq by dt और q को क्या रख सकते हैं अपन d by dt cv not sin omega t मैंने क्या रख कर दिया q का value put कर दिया cv not sin omega t और यहां differentiation तो आपको आता ही है सभी बच्चे mathematics के हैं यहां पर इस class के तो so cv not omega cos omega t तो आपको आता है यहां पर इसका रख सकते हैं तो cv not omega cos omega t we can write so d by dt cv not sin omega t and cv not outside then i equals to we can write omega c v not cos omega t so this is the equation of current so what we have got equation of current in the capacitor circuit omega c cos omega t correct बच्चों yes now cos का maximum value क्या होता है आपे 1 तो cos का maximum value 1 होने का मतलब omega c v not क्या बन गया आपका i not बन गया that is called maximum current that is called maximum current i equals 2 चा बन जाएगा i not cos omega t अब देओगा यह minus sign नहीं है बच्चों so minus sign नहीं है it means we can write i equals to i naught cos omega t can be written as sin omega t plus 5 by 2 correct तेकि sin 5 by 2 plus theta क्या होता है cos theta होता है correct तो sin omega t plus 5 by 2 we can write yes omega t plus pi by 2 ठीक है correct तो i not sin omega t अब आप देखिए इस इस इक्वेशन of current let us equation number 1 and what was the equation of voltage we wrote starting v equals to v naught sin omega t हमने जब वोल्टेज लगाया है capacitor circuit में तो the voltage was v naught sin omega t and the current is i naught sin omega t plus pi by 2 यह सिदेश तो अब आप देखिए कि क्या यहां पे हमने दोनों का sign function बना लिया तो अब आप देख सकते हैं इनका phase angle same नहीं है again there is a phase difference between voltage and current वापिस से क्या हो गया phase difference produce हो गया यह इस दिवानशी इस time minus pi by 2 अब यह minus plus का मैंने सच्चक्र बता दिया था आपको कि minus plus का confusion दूर करने के लिए आप voltage के phase angle में से current के phase angle को minus कीजिए और नारी बाद क्यों कि कारण क्या पता है था voltage cause होता है और current उसका effect होता है हम जब भी circuit में setup करते हैं तो पहले हमें वोल्टेज लगानी पड़ती है उसके बाद उसका effect के form में current आती है पहले current नहीं होती है without voltage no current is possible यह basic बात है तो इसलिए हम जब बात करते है phase difference की तो हम लिखते है वी आई phase difference तो वी आई phase difference मतला voltage की equation में phase angle कितना आ रहा है omega t अब current equation में phase angle omega t plus pi by 2 omega t can see that this is minus pi by 2 यहनी voltage current से pi by 2 angle क्या हो गई? पीछे हो गई तो क्या conclusion निकला? voltage lags by pi by 2 phase angle voltage lags by pi by 2 phase angle with the current in capacitor circuit यानि हम ने इस बात को proof कर दिया इस बात को explain कर दिया है कि यदि किसी circuit में AC source pure capacitor से connect है तो उस pure capacitor में आपका जो voltage है वो current से pi by 2 phase angle क्या चलेगा? पीछे चलेगा the voltage will be lagging behind pi by 2 phase difference with the current I hope that it is here कि voltage जो है वो आपका pi by 2 phase angle आपका इचे चलेगा तो ठीक है बच्चो तो ये आपका concept हो गया ठीक है? अब इसमें देखिए इसमें जैसा पने inductor circuit में बताया था obstruction in the current by inductor कि अपनी inductive property के current वो inductor कितना obstruction दे रहा है circuit में जिसको पने नाम दिया था आपको याद होगा inductive reactance है कि नहीं है? आपको ये आपको ये आपको ये आपको ये नाम देखिए 28 people, means 28 students are only in this class. This is not good signal. Today what happened to you? क्या होगा आज आपको? क्यों ये आप class के आए हैं? Definitely आज हम जो defaulters हम को contract करेंजे कि का आचल आकरती, अमन, अंजली, शुरूप के साथे बच्चाएं हैं Net issue क्यों है भाईया? Net तो आ रहा है Net issue तो या मैं नहीं मानता, Net issue मली का सोमिल तो है वैसे उजेश ही है, वर्षा है उटकर यश नहीं है, उटकर श्रीवास्तव नहीं है सभी साथे बच्चे नियत चोड़ो लेकिन ऐसा नहीं होना चीए नहीं है Net का इशू ते को कुछ हट तक असट पे बले लेकिन पूरी क्लास या आप जो इन नहीं करता हो, ऐसा तो नहीं मुझे लगता है इस पर भी हम देखें क्या प्रब्लम आ लिए तो मैं क्या रहता, जिस तरह से इंडॉक्टर जो है आप नवनीद आवाया है, जेखोगे नवनीद क्या हो गया था? What happened? You are coming at 10.25 What happened with you? मैं जो, कभ से हूँ है तो परजेंट सर तब बो आप नहीं है नहीं, you said परजेंट सर सो, I thought that you have just come एक्षिली आइड नोट रीड दा ओल नेम्स ओके तो इंड़क्टर में इंड़क्टिव रियक्टेंस होता है उसी तरह से कैपसिटर में भी जब अपने इसी लगाते हैं अल्टरनेटिंग वोल्टे लगाते हैं तो रेजिस्टेंस या ऑफ्ट्रक्शन इन दा करन ओफर्ड सीटर में आइडर दरी यहां पर भी कैपने इसको माना था ओमेगा सी विन ओको तो वहलेज चार्ण्ड कि बेढार्य कि अब्सक्षा एक current the ratio of voltage and current we call as a obstruction in the current so we can write v naught upon i naught is 1 upon omega c this is called as xc and this is called as capacitive reactance this is called as bachow this is called as capacitive reactance इसको क्या बोलेंगे यह सार दिखाड़ा सही बोल रहे हैं omega 1 by omega c that is capacitive reactance यहनी इसका मतलब यह हुआ बच्चों कि capacitor वाले circuit में हमने AC voltage लगाया AC voltage लगाने पर उसमें जब capacitor discharge हुआ जखो यह ध्यान रखना जब capacitor charge हो रहा तो current की tendency का है maximum से 0 होने की और जब capacitor discharge हो रहा है तो current की tendency क्या है zero से maximum होने की क्योंकि जब capacitor discharge च्रजर जएगी तो outer circuit में charge जाएगा और capacitor चार्ज हो रहा है तो current आपकी कम हो रही है ज़्यान रखना मेरी बात दूबारा सुन लिजिए capacitor जब charge हो रहा है तो current की tendency होगी maximum से 0 होने की और capacitor जब डिस्चार्ज हो रहा है तो करन्ट की टेंडेंसी होगी जीरो से मैक्सिमम होने की I think it is clear आप इसको feel कर सकते है अपने मल में आपको सबने आ जाएगा बच्चो तो XC equals to 1 upon omega C तो you can see that the capacity reactance is inversely proportional to capacitance and XC is inversely proportional to omega यानि capacitance जितना ज्यादा है XC उतना ही कम है capacitance जितना ज्यादा है XC कम है capacity reactance आपका कम है if the C is more capacitance is more than XC will be less इसी तरह से आप omega में देख सकते हैं if omega is less than XC will be more and vice versa यानि अपर ये कह सकते हैं कि अपन ने यदि किसी capacitor के across जादा frequency का source लगा दिया तो उसमे capacity reactance क्या होगी कम होगी capacity reactance कम होने का मतलब क्या होगा उस circuit में जब capacitor discharge हो रहा होगा उस capacitor circuit में जब capacitor discharge हो रहा होगा तो during that discharging process current easily flow होगी current के flow में जो obstruction है वो minimum रहेगा कम रहेगा यदि अपने क्या कर दिया omega को जादा कर दिया यानि higher frequency पे जो capacitor है वो एक अच्छे conductor के तरह बहेव करेगा AC circuit में higher frequency पर Xc कम हो जाएगा according to this relation Xc proportional to 1 upon omega c तो कही बहार ये question board में आजाता है कि at higher frequencies capacitor behave as a good conductor source या capacitor gives a good conducting path to the alternating voltage and current explain this sentence or what is the significance of this sentence or is this sentence is right or wrong कही तरह से sentence तो आप से analysis कर वा लेता है तो आपको इस्दम क्लियर रहना है कि how we can explain by this because when omega is more than Xc is less Xc is less means capacity reactance is less capacity reactance is nothing but it is the obstruction in the current flow in capacitor circuit so by this we can conclude that at higher frequencies of AC the capacitor provides a good conducting path to the current capacitor provides a good conducting behavior to the charge I think आपको ये बास रहने आ गई होगी बच्चों तो ये है और capacitor capacitor पर भी different करती है अब जैसे इसको वो कैसे पूछ लेगा कि जैसे मान लो ये मेरा parallel plate capacitor है अब इसको मैंने AC source से connect कर दिया है है ना और यहां पर मैंने क्या लगा दिया bulb लगा दिया है अब इस bulb की glow पे क्या effect पढ़ेगा यदि मैं मान ली जी capacitor के plates के बीच की distance को increase कर दू तो अब आपको जहां रखना पड़ेगा कि C का value होता है A epsilon node by D ये second chapter में आपको पढ़ाया गया था वो आपको learn होना चाहिए तो अपने capacitor की plates की बीच की distance को increase कर दिया तो यहां bulb के glow पे क्या effect पढ़ेगा तो capacitor की plates को increase कर दिया तो D increase कर दिया D increase कर दिया तो C क्या हो गया कम हो गया देखो D increase और C कम हो गया और C कम हो गया तो X की बढ़ गया X की बढ़ गया मतलब abstraction बढ़ गया यानि current कम हो गई, यानि brightness भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, glow decreases very good क्या सब बच्चे जो हैं आपे 27 बच्चे हैं रह गए हैं ये क्या इस बात को समझ पाने हैं जो मैं बोल रहा हूँ कि capacitor is with AC source and a bulb is also joined in the circuit then what will be the flow, what will be the effect on the glow of bulb केतन वर्मा, all are saying yes, it means you are understanding what I am telling, very good बच्चो बहुत अच्छी बात है, आपको समय में आ रही है हमारा purpose ultimately यही है, चाहे हम offline में पढ़े हैं, चाहे हम online में पढ़े हैं, मेरी बात आपके mind में जा रही है, कि नहीं जा रही है, only that matters किसके अलाबा और कोई चीज मेटर नहीं कर देए कि आप कैसे पढ़ रहे हैं, कहां पढ़ रहे हैं, किस तरह से पढ़ रहे हैं, that are all secondary things, the main thing is that I am explaining something, you are understanding or not, ठीक है, that is, तो बच्चों यह मैं आपको बताना चाहता है, और जैसे इसमें कई बार modification, यह डाइलेक्टिक स्लैब डाल देगा, तो हम जानते हैं, डाइलेक्टिक स्लैब डालने पर C क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, बताया था आपको, इसमें capacitor plate के व होने पर X ही डिक्रीज हो गया, X ही डिक्रीज हो गया मतलब किया, current का effect बढ़ गया, यानि glow इंक्रीज हो जाएगा, तो इस तरह के questions आपके exam में आते हैं, और आते रहे हैं, and you should be ready mentally for answering such type of questions on the basis of the various formula and concepts, इसी तरह से मैंने आपको inductor में बताया था, कि inductor coil is connected with AC source and a bulb is there, तो इं inductance L का formula mu not N square A by L, तो वहाँ से आप देख लो वो क्या change कर रहा है, number of funds को change कर रहा है, permeability को change कर रहा है, या area को change कर रहा है, उस हिसाब से आप देख लो कि जो उसका inductance capital L है, उसके क्या फिट पड़ेगा और उसके आदार चाहते Excel equals to omega L वाला formula है, उसके आप देख लो, और Excel ब C यदि कम होंगे, तो बगवा आपका ज़्यादा ग्रो करेगा, तो यह सारी बाते हैं बच्चों, इसमें आपको ध्राल सकती है, I hope कि आपको इसमें अगया होगा, अब अपन इसमें, अपन यह behavior show कर सकते हैं, कि graph बना सकते हैं, कि XC varies with frequency, यहाँ पे हमने क्या माना है, constant C मा कर दिया AC source से, और अपना बुत AC source की frequency को vary कर रहे हैं, तो we can say how the XC will increase, तो यह आपका hyperbolic आएगा, देखों कि सब relation बन जाएगा, XC proportion to 1 by omega, तो 1 by omega graph आपने अपने लिए पढ़ रखा है, इस तरह का ही होता है, C constant है, तो frequency increase होने पे आपका XC क्या होगा, decrease होगा, यानि current आप क्या हो जाएगा, increase हो जाएगा, easily flow होने लग जाएगा, तो I think it is clear, ठीक है बच्चों, इस तरह कर रहे है, तो आपका voltage decrease हो रहा है, तो current आपकी क्या हो रहे है, इसलिए इसलिए तो 5 by 2 का phase difference आया है, इसलिए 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 इसमें क्या आया है, 5 by 2 का phase difference आया है, voltage is lagging behind with current, voltage जो है, वो current से चाह कर रहे है, पीछे चल रहे है, यह lagging behind, it is lagging behind with the current, तो बच्चों, now we draw the phasor diagram, we draw the, now phasor diagram, what is the phasor diagram, मैं already आपको दो phasor diagram बना चुका हो, resistive circuit और inductor circuit में already phasor diagrams बना चुके हैं, तो I don't think there should be any problem to you all people, phasor diagram मतलब में फिर बोल दू कि किसी भी circuit में voltage और current के बीच में phase difference को शो करने वाला pictorial या एक diagram या एक diagrammatic representation जिसमें उसको देखते ही पता लग जाए, कि voltage और current के बीच में क्या phase angle है, that is called as phasor diagram, जल्दी से देख लेते हैं phasor diagram, graph बना देते हैं और capacitor circuit और हम चलेंगे LCR, combination of circuit, लेकिन इससे पहले मैं आपको phasor बना दू पहले, तो, what is the phasor, what is the phasor diagram of this circuit, तो हमारी voltage equation we can say, sin omega t, b not sin omega t, i not we can say, i not sin omega t plus pi by 2, ठीक है बच्चो, now, इस तरह से देखिए, yes, this is x terminal, this is y terminal, ठीक है, now, किसी instant पर voltage में कितना angle बनाया, x axis से, omega t, voltage को बना दीजिए, omega t angle, ये voltage, और ये voltage, कि क्या हो गई, peak value हो गई, this is the peak value of voltage projection बताया था न, yes, अब उसी t पर आपकी current को कितना angle बनाना है, omega t plus pi by 2 होगे हो, यहाँ से current उठेगी, omega t तक, लेकिन current को तो उठा है, omega t plus pi by 2 तक, तो यहाँ से आपकी current क्या होगी, जिस instant पर ये omega t पर होगा, उस instant पर current हमेशा pi by 2 आगे होगी, यह तो बात हमों कर रहे है, तो यहाँ से आप क्या कर दीजिए, यहाँ तक pi by 2 बन चुका, यहाँ से 90 degree का angle आप रो कर दीजिए, like this, यह आपका current का projection हो गया, और this is, यह इसको 90 degree शो कर देंगे, तो टोटा अंगल क्या हो जाएगा, current का, pi by 2 plus omega t, तो यह इसका phase है, यह angle आपका क्या बन रहा है, 90, यह angle, यह तो जो जो ओमेगा t plus pi by 2, तो यहाँ तक omega t plus pi by 2, so this is the total phase, phasor diagram, between voltage and current, इसको डाउट होता आप पूर सकते हैं मेर से, if any doubt you are feeling in this diagram, you can freely ask, लेकिन बहुत important चीज़े हैं बश्चो, AC वाला chapter पूरा analytical chapter है, mathematical chapter है, लेकिन मैस वाले बच्चो को इससे कोई प्रवलम नहीं होती है, यह कभी भी, ठीक है ना, वैसे तो समझने वाले किसी बच्चो कोई प्रवलम नहीं होनी चाहिए, लेकिन हम मैस वाले बच्चो से expert करते हैं, कि बिकॉर्च वो मैस्मेक्टिक्स में भी उत्रहीं इंवोल रेते हैं, वहां पर यह analytical chapter definitely उनको इतना हाड नहीं होना चाहिए as compared to biology student, so this is the basic thing that we want to make you understand, that in inductor circuit there is a 5 by 2 plus omega t for current and omega t for 4. तो ठीक है बक्चो यह हो गया, इसके बादबन बनाते हैं graph, इसके बादबन क्या बनाते हैं? graph बनाते हैं, d original, तो graph, विए इग्राफ बनाते हैं देखो, yes, देखिए, graph के लिए आप देख सकते हैं कि इसपर नने यहां से आप देखिए पहरे तो V naught sin omega t voltage को ले ली जे आप यह इस तरह से यह आपका V naught हो गया यह आपका V naught हो गया like this है ना यह तो voltage V naught sin omega t अब देखो जब आपकी current 0 है तो voltage आपकी positive में 0 है तो यह t equals 0 के current को show कर दो फिर यह जब maximum होगी तो current आपकी 0 हो जाएगी यह देखो मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको different chalk से दिखा देता हूँ तो you will clearly understand more better way more clear way yes so yes it went so यह देखो यह maximum अब यह जब आपका 0 है तो यह आपका क्या हो जाएगा maximum फिर इस तरह से फिर यह negative maximum तो यह 0 और फिर यह जब यह voltage 0 तो यह फिर आपकी maximum तो यह जो आपको दिख रहा है orange color में that is basically current और यह आपको जो दिख रहा है blue color में that is I, that is voltage sorry yes so this is basically एक करवड हो गए यह थोड़ी सी करवड हुई है यह आपे मैंने peak value को same कर दिया है यह थोड़ा सा यहाँ पर आपको चेक करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर अपने थोड़ा सा इसको उपर लेना पड़ेगा आपको तो यह आपका क्या हो गया minus I notch yes यह और यह आपकी फ्रस और यह फिर आपकी यह है इस्टुएंट्स voltage current relationship कर for the capacitor circuit is it understood by everybody I think it is understood because इसमें बस ज्यादा तो मैर्प्रेटिक्स में sign कोशाने ग्राफ पड़ेवे भी हो तो जो sign कोशान के ग्राफ जानता है student उसको तो मैं मांग के चलता हूँ कि इसमें कोई problem होनी ही नहीं चाहिए वह टी कोश तो जीरो पे voltage maximum है तो current आपकी sorry voltage zero है तो current आपकी maximum है अच्छा यह इसमें बताओ मैं आपका क्या concept है कि इसमें वह वाली बात है कि आपका जो voltage zero है तो आपका capacitor क्या है discharge है तो capacitor discharge है तो current आपकी maximum की तरफ टेंड होती है अपनी मांग के चल रहे हैं किसी इस्टेंट पे और फिर आपका capacitor जैसे जैसे क्या होगा charge होगा यह voltage बढ़ेगी तो current आपकी जीरो होगी तो वही बात है देखो मैं आपको यह बात है बोर्ड पर लिग भी देता हूं यह बहुत important बात है capacitor के रिलेक्स में AC सर्कुट में रहां रखना लेकिन not in DC AC सर्कुट में हमेशा जहां रखना जब आपका capacitor discharge capacitor sorry during the charging of capacitor during the charging of capacitor जो current की tendency होती है वो maximum to zero की होती है charging हो रहा न तो current आपकी maximum से zero तक change होने की tendency रखती है और during the discharging of current during the discharging of capacitor sorry during the discharging of capacitor जो current की tendency होती है वो zero से maximum होती है तो जो current की tendency होती है वो zero से maximum होने की होती है तो I hope that it is clear तो सभी बच्चों को ये बात सरन आ गई है की during the charging and discharging of capacitor what is the pattern of changing the current what is the pattern of changing the current current के pattern क्या है change होने का that you always repeating your smart so this one this is all about over capacitor circuit ठीक है voltage legs कीछे चलती है with current with pi by two angle okay तो ये है now now we come to the sparing combination of the component अब AC circuit में क्या करेंगे हम components को combine कर देंगे अब combination में क्या क्या possibility हो सकती है R के साथ L combine हो जाएगा तो हम बोलेंगे R L circuit resistance inductive circuit R के साथ C combine हो जाएगा तो हम बोलेंगे R C circuit resistance capacitor circuit R के साथ sorry L C R तिनों को एक साथ series में connect कर देंगे पहले में भी कर सकते हैं लेकिन हमारे सलेबस में LCR series circuit का ही analysis बताया गया है फिर L को C के साथ कर सकते हैं तो LC circuit बन जाता है there are so many possibilities of pairing or grouping of the components कि अभी तरह हम बात कर रहे थी कि हमारा capacitor वो अकेला capacitor inductor inductor से जुड़ावा अकेला वो resistance अकेला वो अब हम pairing कर देंगे तो pairing में देखो हम लोग कैसे बताते हैं हम आपको पहले LCR circuit से start करते हैं हम पहले ही यह मानगे तरहते हैं कि all the three are basically connected in series with the AC voltage source उसके बाद हम क्रिक क्या कर देंगे उसमें से C को मिस कर देंगे तो RL circuit के formula आ जाएंगे फिर हम L को मिस कर देंगे मैं अलवा टम हटा देंगे तो R circuit के formula आ जाएंगे तो फिर हम को क्या करना पड़ेगा तीनों circuit को अलग-अलग describe पढ़ने की जड़त नहीं पढ़ेगी वन्ला मैं यह मानगे चलूँ कि LCI circuit से ही RL और RC यह दोनों circuit हम explain कर पाएंगे derive कर पाएंगे और उसमें easiness नहीं देगी कि आपको क्यों LCI circuit के ही formula आज रखने पड़ेंगे RL और RC के अलग से learn करने की जड़त नहीं है बस जब भी RL आए C वाला term कायब कर देंगे जब भी RCI आएगा L वाला term कायब कर देंगे RL और RC के formula हमारे पास ready रहेंगे I think मैं जो बोर रहा हूं आपको समय में आ रहा होगा मैं क्या बोर रहा हूं हम LCR circuit पढ़ेंगे start का से करेंगे LCR series circuit तो now we will start LCR series circuit मैं थोड़ा सा introduction दे देता हूं complete तो नहीं हो पाएगा आज की class में ये circuit लेकिन मैं इसको थोड़ा introduce करा देता हूं आपको थोड़ा time में मैं आपको 5 minutes का ठीक ना तो I introduce you this LCR series circuit series हमारे course में कौन सा बताया गया है बच्चो शीरीज कॉमिनेशन वाला बताया गया है so LCR series circuit देखिए ये हमारा क्या हो गया inductor that is L, fill capacitor that is C and then resistance that is R these three components are connected in series with the AC source और ये हमारा net voltage है V0 sin omega T ये हमने क्या कर गया voltage V0 sin omega T लगा दी अब यहां पे आपने पड़ा है कि कोई भी electrical component हो चाया वो capacitor हो capacitor हम चार्ज बोलते है resistance, cell हो, resistance हो, current क्या रहती है same रहती है तो पहली बात इन तीनों में current का value क्या रहेगा, किसी भी instant के I रहेगा I क्या रहेगा तीनों में same है correct I will be same I अलग अलग नियोगा, I का अलग होगा, I यह यह पैलल में correct के जाते तो if these would have been corrected in parallel then definitely I will be different but now we are studying series combination of these three components लेकिन voltage तो different different होगी, क्योंकि series में voltage अलग अलग होती है तो यहाँ पे हम यह मान की चलने की current will be same current I will be same for all three components and voltage VL, VC, VR यानि हमने बाल लिया कि inductor पे voltage VL है capacitor पे voltage VC है और resistance पे voltage क्या है VR अब देखो क्या होगा यह VL और VCR का जो behavior है वो थोड़ा सा क्या है एक दूसरे के respect में अलग-अलग है इसलिए हम यहाँ पे क्या करता है VL, VC और VR को directly add नहीं कर सकते algebraically समझने कोजिश करना था यह discussion बहुत important है कि हम VL, VC और VR को simply add नहीं कर सकते क्योंकि यह इस circuit के अंदर एक दूसरे के respect में एक ही तरीपे से change नहीं हो रहे हैं एक ही pattern से change नहीं हो रहे हैं यह नौट चेंजिंग विद डिफ्रेंट सेम पैटर्ट क्यों नहीं है क्योंकि अब देखों सुनों मेरी बात सबसे पहले बात करते हैं जैसे कि हमारा resistance circuit voltage VR तो उसमें क्या होता है current voltage क्या होती है एक ही face में होती है voltage पहला circuit तो वहाँ पर अपन क्या देख सकते हैं कि जैसे हमने मान लिए current के लाई है this is current की लाई current की लाई में जो voltage है वो सेम चलती तो VR क्या होगा resistance across voltage और resistance across voltage current के साथ ही रहता है circuit पर पढ़ाया था आई तिंग आपना आ लेकिन जब हम VL पर आते हैं inductor voltage पर आते हैं inductor voltage मैंने क्या पताया था voltage ahead with pi by two angle voltage current से pi by two angle आगे चलती इन inductor circuit तो यहाँ पर जब मैं VL को दिखाऊंगा अब जैसे कुझे नहीं मालूं VR क्या है लेगे मैं तो current को पकड़ूँगा अब current से मुए क्या करूँगा VL को pi by two ahead दिखा दूँगा तो automatically वो VL VR से भी क्या हो गया pi by two ahead हो गया मैंने तो VL को current से pi by two ahead दिखाया लेगे already VR भी current के साथ चल रहा था तो inductor voltage current से pi by two ahead हो गया फिर third voltage आती है VC this is lagging यहाँ पर current voltage lag कर रही है यह तो अभी डिसक्स किया आज ही हमने तो यहाँ पर we will write VC assuming that VL is greater than VC थोड़ा आपको मानना पड़ेगा अब आप देखिए VL इधर जा रहा है VC इधर जा रहा है VR तो इनकी जो pattern है change होने का वो different है यह एक same phase में तरीके से change नहीं हो रहा है इसी लिए हम इनको algebraically add नहीं करते और इसी लिए हम इनको किसे add करते है vector method से add करते है अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर बोले यह तो इसकेलर बताया थे हमने तो voltage पड़ा है आज से इसकेलर और की बिल्कुल voltage इसकेलर तो आप मानके चल रहे हैं और बच्चो मैं आज की क्लास को यहीं कतम करूँगा यह discussion अब देफिनेटली हमारा अधूरा रहा है मैंने पहले बोल गया थाए इसको करेंगे बच्चों क्यों कि मेरे हमारी भड़ी है हमारी जो समय है वह हमें बोल रहा है कि इस क्लास को फटम क्या जाए विक्वर नेश क्लास का थाइव हो गया है आपका वी आपका तो 11-12 प्री 43 या 40 के तक बच्चे होने चाहिए आज बहुत कम बच्चे से I am slightly disappointed with the less students but not disappointed slightly disappointed but I am definitely बच्चों को कुछेंगे कहा problem आईए उनको क्यों नहीं आए वो नो okay students so take care school कपसे शुरू होंगे बताएंगे जब दी शुरू होंगे don't worry you just send your detail I have a send you a message on whatsapp you just send your detail for STSC form so that I can timely fulfill your phone because today is the last day and after that we won't be able to entertain much students so okay students so